किसी ने सही कहा है, नारियाँ नहीं कभी बेचारी, नारियों में निहित है शक्ति सारी। आज है 8 मार्च यानी अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, International Women's Day. ये सुनने में कितना अच्छा लगता है ना। हर साल हम इस दिन को औरतों को सम्मान देकर मनाते हैं, लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि औरतों के सम्मान के लिए बस एक ही दिन क्यों, हर दिन क्यों नहीं? क्या ये सवाल आपके मन में कभी नहीं आए कि इस दिन को मनाने का उद्देश्य सिर्फ औरतों को सम्मान देना था या औरतों ने अपनी परेशानियों से तंग आकर इस दिन को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाना शुरू किया? आज की हमारी इस खास पेशकश में हम बात करेंगे कि आखिर क्यों हर साल 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, इस खास दिन को मनाने के पीछे क्या वजह है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की शुरुआत 1908 में न्यूयॉर्क से हुई थी। उस समय वहां की जो महिलाएं थी उन्होंने बड़ी संख्या में इकट्ठा होकर अपनी जॉब के समय को कम करने की मांग करते हुए मार्च निकाला था। इसके साथ ही महिलाओं ने सैलरी बढ़ाने और वोट डालने के अधिकार की भी मांग की थी। यानी कि एक तरह से महिलाओं ने उस वक्त अपने हक की लड़ाई की शुरुआत की थी, जिसे एक साल के बाद अमेरिका में इस दिन को राष्ट्रीय महिला दिवस घोषित कर दिया गया। इसके बाद साल 1910 में क्लारा जेटकिन ने कामकाजी महिलाओं के अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन के दौरान इस दिन को इंटरनेशनल लेवल पर मनाने का सुझाव दिया। सम्मेलन में 17 देशों की करीब 100 महिलाएं उस वक्त वहां मौजूद थी। उन सभी महिलाओं ने क्लारा जेटकिन के सुझाव का समर्थन भी किया। इसके बाद 19 मार्च के दिन कई देशों में ये दिन एक साथ मनाया गया। 1917 में फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान रूस की महिलाओं ने ब्रेड एंड पीस यानी खाना और शांति को लेकर विरोध प्रदर्शन किया। आपको बता दें कि महिलाओं का ये विरोध प्रदर्शन इतना एकजुट होकर था कि महिलाओं के सम्राट निकोस को अपना पद छोड़ना पड़ा था। इसके साथ ही वहां की महिलाओं को वोट देने का अधिकार भी हासिल हुआ। अब इन रूस की महिलाओं ने जिस दिन इस विरोध प्रदर्शन की शुरुआत की थी वो 28 फरवरी का दिन था और ग्रेगोरियन कैलेंडर के मुताबिक वह दिन 8 मार्च का था। बस तब से ही 8 मार्च को International Women's Day मनाया जाता है। बता दें कि समय के साथ साथ महिला दिवस मनाने के उद्देश्य भी बदलते जा रहे हैं। जब 19वीं शताब्दी में इसकी शुरुआत की गई थी तब इसका उद्देश्य था महिलाओं को मतदान यानी वोट का अधिकार हासिल करवाना, लेकिन अब समय के बदलाव के साथ साथ इस दिन को मनाने के उद्देश्य भी बदल गए हैं। आज के समय में इस दिन को मनाने का सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य है महिलाओं और पुरुषों के बीच समानता बनाए रखना। आज भी हमारी दुनिया के कई हिस्सों में महिलाओं को समानता का अधिकार नहीं है। नौकरी में आज भी महिलाओं को आगे बढ़ने के लिए कई बाधाओं का सामना करना पड़ता है। स्वरोजगार यानी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के क्षेत्र में महिलाएं आज भी पिछड़ी हुई हैं। अगर स्वास्थ्य और शिक्षा की नजर से देखा जाए तो भी कई देशों में महिलाओं की स्थिति आज भी खराब है। महिलाओं के प्रति हिंसा के मामले आज भी देखे जा सकते हैं। महिला दिवस मनाने का एक उद्देश्य ये भी है कि लोगों को महिलाओं की इस स्थिति के बारे में जागरूक कराया जा सके।
अब यहाँ अगर बात करें और देशों की कि और देशों में किस तरह से अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, तो बता दें कि अफगानिस्तान, चीन, कंबोडिया, नेपाल और जॉर्जिया जैसे कई देशों में इस दिन अवकाश घोषित किया गया। कुछ देशों में पूरे दिन का अवकाश ना देकर हाफ डे दिया जाता है। वहीं कुछ देशों में इस दिन बच्चे अपनी माँ को गिफ्ट देते हैं और ये दिन माँ को समर्पित होता है। तो कई देशों में इस दिन पुरुष अपनी पत्नी, फ्रेंड्स, माँ, बहनों को उपहार स्वरूप फूल और कई तरह के गिफ्ट देते हैं। बात करें हमारे देश भारत की, तो भारत में इस दिन कई संस्थानों द्वारा नारी को सम्मान देकर प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से कई कार्यक्रम किए जाते हैं। भले ही हर देश में इस दिन को मनाने का तरीका अलग हो सकता है, लेकिन सब जगह इसका उद्देश्य एक ही है, हर जगह हर क्षेत्र में महिलाओं के लिए समानता। नारी या कहें कि एक स्त्री, ये एक शब्द नहीं है बल्कि ये एक सम्मान है। वैदिक काल से ही नारी की तुलना भगवान से की जाती है। आपने सुना होगा जब भी घर में बेटी जन्म लेती है तो कहा जाता है बधाई हो, घर में लक्ष्मी आई है। जब भी कोई नवविवाहित बहू घर में आती है तब भी उसकी तुलना घर में आई लक्ष्मी से की जाती है। ये वो सम्मान है जो सिर्फ और सिर्फ नारियों को प्राप्त है, लेकिन ये हमारा आज का समाज नारियों को उनका वही सम्मान नहीं देता जिनकी वो जन्म जन्मांतर से ही हकदार हैं। ये समाज बेटियों को पढ़ने नहीं देता, आगे बढ़ने नहीं देता, जबकि शिक्षा की देवी माँ सरस्वती वो भी तो एक स्त्री ही है। जो समाज एक नारी को अबला कहता है वो शायद ये भूल गया है कि माँ दुर्गा जिसने राक्षसों का वध करने के लिए जन्म लिया वो भी तो एक स्त्री ही है। तो भला एक नारी कैसे अबला हो सकती है? किसी पुराण, किसी वेद में नारी की वह स्थिति नहीं जो इस समाज ने नारी के लिए तय की है। ऐसे में जरूरत है महिलाओं को अपनी शक्ति समझने की और एक होकर एक दूसरे के साथ खड़े होकर खुद को वह सम्मान दिलाने की जो वास्तव में नारी के लिए बना है। वो कहते हैं ना, जब अगर एक आदमी को शिक्षित किया जाता है तब एक आदमी ही शिक्षित होता है, लेकिन जब एक औरत को शिक्षित किया जाता है तब एक पीढ़ी शिक्षित होती है। और ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, ऐसा हमें करना भी होगा। असल मायने में महिला दिवस वही कहा जाएगा जब महिलाओं के प्रति होने वाले शोषण कम होंगे, जब महिलाओं और पुरुषों को एक जैसा दर्जा दिया जाएगा, जिस दिन बेटियों को पढ़ने और आगे बढ़ने से कोई नहीं रोकेगा। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस असल मायने में तभी मनाया जाएगा। तो फिलहाल आज की हमारी इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर जरूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो तुरंत आपको मिलती रहे। तब तक के लिए नमस्कार।